ये है चैनल 91 प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज़ 91। न्यूज़ 91, आवाज हम सबकी।
नमस्कार, मैं हूं माधुरी, आप देख रहे हैं news 91 Rajasthan. Tea time bulletin में आपका स्वागत है। प्रदेश और संभाग की ताजातरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। चलिए खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की टॉप हेडलाइंस पर। अवैध खनन करने की सूचना पर पहुंची पुलिस, 150 टन क्वार्टर्स और जेसीबी जब्त, चालक गिरफ्तार। शहर में गणेश उत्सव की धूम, उदयपुर राजा को धराई 31 लाख की आंगी। और पशु चिकित्सकों ने नॉन प्रैक्टिस अलाउंस के लिए भरी हुकार, नहीं मिलने पर आंदोलन की दी चेतावनी। dungarpur पुलिस द्वारा अवैध खनन के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत कार्रवाई करते हुए अवैध रूप से क्वार्टर्स का खनन कर रहे जेसीबी चालक को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने जेसीबी चालक द्वारा अवैध रूप से खनन किया हुआ 150 टन क्वार्टर्स और जेसीबी को जब्त कर लिया है। साथ ही जेसीबी चालक राजसमंद जिले के देवगढ़ स्थित माणक चौक निवासी ऋषि पाईवाल पिता ओम प्रकाश ब्राह्मण को गिरफ्तार किया है। dungarpur जिला पुलिस अधीक्षक कुंदन कंवरिया ने बताया कि मुखबिर द्वारा अवैध रूप से क्वार्टर्स के खनन किए जाने की जानकारी मिली थी। इस पर अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक निरंजन चारण, सागवाड़ा पुलिस उप अधीक्षक विक्रम सिंह के सुपरविजन में सरोदा थानाधिकारी सुनील चावला मय जाप्ता मोजा नया टापरा में दबिश देकर कार्रवाई की गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने अवैध खनन करते हुए एक्सवेटर मशीन जेसीबी को डिटेन कर खनिज विभाग की टीम को सूचित किया था। इसके बाद मौके पर पहुंची खनन विभाग की टीम द्वारा मौका पंचनामा बनाते हुए करीब 150 टन क्वार्टर्स एवं एक्सकेवेटर जेसीबी मशीन को जब्त किया गया है। साथ ही जेसीबी चालक ऋषि पाईवाल पिता ओम प्रकाश ब्राह्मण निवासी माणक चौक देवगढ़ जिला राजसमंद के खिलाफ धारा 379 भादस एवं धारा 4/21 MMDR act 1957 तथा RMMCR 2017 के नियम 54 के अंतर्गत दर्ज कर प्रकरण करवाया गया, जिस पर अनुसंधान करते हुए जेसीबी चालक श्री ऋषि पाईवाल को गिरफ्तार किया गया। प्रकरण में अनुसंधान जारी है।
श्रीमान जिला पुलिस अधीक्षक महोदय कुंदन जी कुंवारिया द्वारा जिले में अवैध खनन के विरुद्ध एक अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत श्रीमान अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक महोदय dungarpur एवं श्रीमान वृत्ताधिकारी महोदय सागवाड़ा द्वारा अवैध खनन हेतु कार्रवाई हेतु आवश्यक निर्देश प्राप्त हुए थे, जिसके तहत कल दिनांक को जरिए मुखबिर सूचना मिली थी कि नया टापरा थाना सरोदा क्षेत्र में बड़ी मात्रा में एक पहाड़ी पर खेत में सुनसान जगह पर अवैध खनन हो रहा है, जिस पर पुलिस टीम द्वारा दबिश दी गई, जहां पर एक व्यक्ति जिसका नाम ऋषि पाईवाल निवासी देवगढ़ जिला राजसमंद बताया, जो LNT machine द्वारा अवैध खनन करता हुआ पाया गया, जिस पर मशीन को एवं अभियुक्त ऋषि को मौके पर डिटेन कर मौके पर खनिज अधिकारी dungarpur को मौके पर बुलाया गया, जिसके द्वारा मौके पर मशीन एवं माल क्वार्ट्ज पत्थर को जब्त किया गया और खनिज अधिकारी द्वारा एक रिपोर्ट थाने पर दी गई, जिसमें अग्रिम कार्रवाई जारी है। इसमें जो भी अन्य व्यक्ति इसमें संलिप्त है उनको भी तत्काल गिरफ्तार किया जाएगा, अन्य कार्रवाइयाँ जारी रहेगी।
यहाँ की खुशबू, यहाँ का स्वाद, वैदेही फूड प्लाजा का नाश्ता है ही इतना लाजवाब। जब गारंटी शुद्ध मूंगफली तेल की मिलती है तो खाने की भूख और बढ़ती है, क्योंकि क्वालिटी मतलब Vaidehi food plaza at Ayurved circle, Radaji Chauraya.
उदयपुर शहर के बापू बाजार में उदयपुर चा राजा की ओर से चल रहे गणपति महोत्सव के तहत मंगलवार को गणेश जी को 31,31,131 रुपए के नोटों की आंगी धराई गई। इस दौरान महाआरती का आयोजन भी किया गया। श्री स्वास्तिक विनायक गणपति मित्र मंडल द्वारा इस दौरान 501 दीपों से श्री गणेश जी की आरती की गई। पुष्प वर्षा और आतिशबाजी भी हुई। उदयपुर के बापू बाजार में आयोजित गणेश महोत्सव के तहत मंगलवार को गणेश जी को 31,31,131 रुपए के नोटों की आंगी धराई गई। इसके पश्चात गणेश जी की महाआरती की गई। इस अवसर पर गणपति को 301 किलो चावल की खीर और 101 किलो केसरिया भात का भोग लगाया गया। भक्तजनों के लिए महाप्रसादी का आयोजन भी किया गया। इस गणेश महोत्सव में शहर ही नहीं, आसपास के गांव व कस्बों से भी उदयपुर चा राजा के दर्शन के लिए लोग उमड़े। मित्रमंडल के आकाश कंठलिया ने बताया है कि 90 दिन गणेश जी को छत्रपति शिवाजी महाराज का स्वरूप दिया जाएगा व साथ ही रात्रि जागरण का आयोजन किया जाएगा। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए मंडल के जय कुराड़िया, आकाश कंठालिया, सुमित, घनश्याम, संदीप, मुदित साहू, यश, विशाल, मनीष बंदवाल, हिमांशु साहू, जितेंद्र कुमावत, रौनक कन्नौजिया, मोहित, कपिल आदि कार्यकर्ता जुटे।
इस बार हमने 31,31,131 को बापा की आंगी धरी है। जैसे बॉम्बे में लाल बाग चा राजा है, ये हमारे उदयपुर चा राजा है। 15-20 साल से प्रतिवर्ष हम इसको आगे से आगे कंटिन्यू बढ़ा रहे हैं और हम चाहते हैं आगे भी इतनी पब्लिक आए और इस कार्यक्रम को हम आगे से आगे बढ़ाएं।
We are Central Academy. We are in 4 states in 30 cities with 68 schools and with 1,50,000 students. We are committed to imparting quality education, instilling patriotism and sanskaras in Centemians. Visit Central Academy Group of Schools, Udaipur.
राजस्थान पशु चिकित्सक संघ द्वारा एनपीए लागू करने की मांग को लेकर जिला कलेक्टर के बाहर प्रदर्शन किया गया। पशु चिकित्सक का कहना है कि पिछले कई दिनों से वे अनिश्चितकालीन हड़ताल कर रहे हैं, लेकिन सरकार उनकी ओर कोई ध्यान नहीं दे रही है। इसको लेकर आज नवानिया कॉलेज के छात्रों और टीचिंग स्टाफ ने समर्थन करते हुए हड़ताल में शामिल होकर उनका हौसला बढ़ाया। उन्होंने मांग की है कि पशु चिकित्सकों को नॉन प्रैक्टिस अलाउंस दिए जाने की मांग की है। पशु चिकित्सकों का कहना है कि वे ड्यूटी के अलावा भी बीमार पशुओं को देखने के लिए लोगों के घरों पर जाते हैं। ऐसे में उनकी तनख्वाह का बड़ा हिस्सा इस काम में खर्च हो जाता है, अतः इसकी भरपाई के लिए उन्हें नॉन प्रैक्टिस अलाउंस दिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि जल्द ही इस समस्या का निराकरण नहीं किया गया तो वे बड़ा आंदोलन करने पर मजबूर होंगे।
वेटनरी कॉलेज नवानिया के छात्र संघ पूरा छात्र, हमारे वहाँ के प्राध्यापक सभी नॉन प्रैक्टिस अलाउंस की मांग में ज्ञापन देने के लिए और प्रदर्शन करने के लिए जिला कलेक्टर पर एकत्रित हुए हैं। ये हमारी मांग 2 दशकों से चली आ रही है। नॉन प्रैक्टिस अलाउंस की मांग का जो संदर्भ है वो इस तरह है कि नॉन प्रैक्टिस अलाउंस हमारे को इस बात के लिए मिलना चाहिए कि पशु चिकित्सक, गौ सेवक और ये सभी लोग पशुओं की सेवा अपने ड्यूटी टाइम के बाद गौशालाओं में जाते हैं, बीमार पशु को देखने के लिए जाते हैं और अपनी जेब से अपना वाहन चलाते हैं और इस कार्य में लगभग हमारी 25 से 30% हमारी सैलरी से खर्चा होता है। हम उसी की पूर्ति के लिए राज्य सरकार से आग्रह कर रहे हैं। हम लोग केवल राजस्थान में ही एक ऐसा प्रदेश है जो दूध उत्पादन में पहले नंबर पर होते हुए भी यहाँ की राज्य सरकार हमको ये भत्ता नहीं दे रही है। और 2 बार सार्वजनिक मंच पर माननीय मंत्री महोदय लालचंद जी कटारिया ने घोषणा की थी कि आपकी मांग उचित है, 17 राज्यों में ये लागू हो गया है और हम बहुत जल्दी आपको इसका लागू कर देंगे। उचित मौके की हमको तलाश है, हम उस उचित मौके की तलाश में आज तक इंतज़ार कर रहे हैं।
विधानसभा चुनावों के मद्देनजर पुलिस मुख्यालय द्वारा वांछित अपराधी को स्थायी वारंटी तथा मफरूर भगोड़े अपराधियों की गिरफ्तारी हेतु विशेष अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के तहत कार्रवाई करते हुए dungarpur पुलिस ने 2 स्थायी वारंटियों को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया, उन्हें जेल भेज दिया गया। सदर थाना अधिकारी द्वारा स्थायी वारंटियों की गिरफ्तारी हेतु थाने से टीम गठित कर बुधवार को अपराधियों की धरपकड़ की गई। इस दौरान स्थायी वारंटी dungarpur जिले के खेड़ा कच्छवासा पुलिस थाना सदर निवासी शक्ति सिंह पिता प्रताप सिंह राजावत और मनोज पिता अम्बोला खटीक को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया है, जहां से उन्हें जेल भेजने के आदेश दिए गए हैं। चलते चलते फिर नजर डालते हैं आज की टॉप हेडलाइंस पर।
अवैध खनन करने की सूचना पर पहुंची पुलिस, 150 टन क्वार्टर्स और जेसीबी जब्त, चालक गिरफ्तार। शहर में गणेश उत्सव की धूम, उदयपुर चा राजा को धराई 31 लाख की आंगी। और पशु चिकित्सकों ने नॉन प्रैक्टिस अलाउंस के लिए भरी हुकार, नहीं मिलने पर आंदोलन की दी चेतावनी। अपने स्मार्टफोन पर प्रदेश भर की खबरों से अपडेट रहने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। अब दीजिए इजाजत माधुरी को। आप बने रहिए न्यूज़ 91 पर। नमस्कार।
ये है चैनल 91 प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज़ 91। न्यूज़ 91, आवाज हम सबकी।